आज मैं मेरे Mogra plant के बारे में आपको बताऊंगी। Mogra के बहुत सारे नेम है, जैसे इसको डिफरेंट स्टेट में इंडिया के डिफरेंट नेम से जाना जाता है। कोई इसको जूही बोलते हैं, कोई इसको मालती बोलते हैं, कोई इसको चामेली बोलते हैं। और आ, कुछ जगह पे जैसे यहाँ पे मोलिया। और अब देखो यहाँ पे कौन आया। तब मैं मैं ना जब वीडियो बना रही थी तो वॉइस था मीन्स ख़राब कुछ प्रॉब्लम आई तो मुझे वॉइस रिकॉर्डिंग करनी पड़ी और इस आवाज़ से ना वो यहाँ पे आके बैठी है, आप देख सकते हो। तो इसके बहुत सारे और मल्ले पूवू नेम है, कुंडू मालती गाय, मतलब एक्चुअली मुझे इतना प्रोनाउंस करना नहीं आ रहा। साउथ के मतलब जो स्टेट्स है इसको डिफरेंट नाम से बोला जाता है। और ये बोलते हैं क्वीन ऑफ फ्रेगनेंस भी बोलते हैं इसको। और ये बोलते हैं कि लॉर्ड हनुमान जी को या लक्ष्मी माता को ये बहुत पसंद है। और इसके तो बहुत सारे मीन्स यूजेस हैं। मोस्टली जो इसको फ्रेगरेंस के लिए यूज़ होता है, ऑयल बनाने के लिए यूज़ होता है। इसमें ना कुछ एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी है जो एज अ डिसइनफेक्टेंट भी ये यूज़ होता है। इवन मैं ना एक जगह पे पढ़ रही थी कि Mogra लीफ जो है ये यूज्ड फॉर ब्रेस्ट ट्यूमर भी ये यूज़ करते हैं बोल रहे थे। तो इसके बहुत सारे यूजेस तो है ही। और बाकी ये जो है ना अगर और ये वास्तु के हिसाब से भी बहुत अच्छा माना जाता है because ये बहुत स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस है इसका। और फेंगशुई के हिसाब से भी एक बहुत ही अच्छा plant ये माना जाता है। और इसका जो सॉइल है ना, इसको ऑर्गेनिक रिच सॉइल ही ज़्यादा पसंद है। और जो पॉट मैं यूज़ कर रही हूँ तो वो रूट बॉल जो है उससे ten five to ten percent ज़्यादा बड़ा यूज़ कर रही हूँ, आप देख सकते हो। और जो सॉइल है टोटली ऑर्गेनिक रिच सॉइल बनाया मैंने और मैं वो स्क्रीन में लिख दूँगी। और इसको सनलाइट मॉर्निंग के फोर टू फाइव आवर्स के सनलाइट अगर मिल जाए तो इसके लिए बहुत अच्छा है। और आफ्टरनून सनलाइट इसको बिल्कुल ही नहीं पसंद है। अब जैसे कहीं पे आप जाओ ना, अगर आप Mogra ट्री देखोगे, plant देखोगे, उसमें कितने फ्लावर्स है, तो अब अगर वो हेल्दी है ना, आप देखना उस जगह के उस लोकेशन कैसे लोकेशन पे उसको रखा है, इससे भी आपको पता चल जाता है कि वो plant कैसा कैसा कैसी जगह पसंद करती है। तो इसको सनलाइट भी चाहिए, इसको शेड भी चाहिए। जैसे मॉर्निंग, जैसे आपके पास अगर ईस्ट फेसिंग विंडो है ना, वहाँ पे बहुत अच्छे से सनलाइट आ रही तो आप वहाँ पे रख दो, ये फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करेगी। मोस्टली ये समर में और रेनी सीज़न में फ्लावरिंग करती है, बट इसको मैंने ना विंटर में भी फ्लावरिंग करते हुए देखा है यहाँ पे साउथ में। बेसिकली यहाँ पे बिल्कुल ही सर्दी नहीं होती है, तो यहाँ पे ये तो विंटर में भी फ्लावरिंग करती है कभी कभी बट मोस्टली रीजन में ये तो रेस्टिंग फ़ेज़ है बाकी मोस्ट बाकी प्लांट्स की तरह। और इसको ट्रॉपिकल plant है तो गर्म वेदर ही पसंद है इसको हॉट टेम्परेचर ही इसको पसंद है। और ये बिल्कुल ही फंसी plant नहीं है, बहुत इजीली आप इसको grow कर सकते हो। सिर्फ इसको देखना है कि पानी ना सूख जाए और इसमें तो फिर ये बिल्कुल ऐसे ही ये grow करेगा, कोई भी सॉइल में grow करेगा। अपर लेयर जब इसका ड्राई हो जाए ना तभी वाटरिंग कर देना और सॉइल ऐसे बनाना कि जो पोरस हो, मीन्स जिसमें से पानी डालो तो थोड़ी देर बाद ही वो बाहर आ जाए पानी, तो ऐसे पानी ऐसे सॉइल बनाना। और इसका ना थ्री मीन्स जैसे फिफ्टीन डेज़ में एक बार आप इसको fertilise कर दो, कोई भी जो लिक्विड fertiliser आप घर पे यूज़ करते हो उससे आप इसको fertilise कर दो कर दो। और इसमें देखा मैंने कि वाइट फ्लाइज, ब्लैक स्केल और इंसेक्ट ये सारे मतलब ये सारे इसको इन्फेक्ट कर सकता है। तो इसके लिए रेगुलरली neem oil और फंगिसाइड यूज़ करने से इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी। और ये एक बहुत ही बहुत ही अच्छा plant है। आप, आपको रेगुलरली रेगुलरली आपको ये फ्लावर्स देता है, देगा अगर आप इसको प्रॉपरली पानी दो और थोड़ा बहुत fertilise करना। और अगर आप इसको प्रॉपरली, आप ये देख सकते हो इसमें से ना अभी पानी निकल के आएगा, यही मैं बता रही थी कि इसमें से पानी निकल के बाहर आ जाएगा। तो मतलब ऐसे ही आप सॉइल बनाओ और साइड में मैं ऐसे ही स्लिट बना देती हूँ। और नीचे तो जैसे पॉट के नीचे जैसे ड्रेनेज होल में स्टोन्स रख दिया या कोई मिट्टी का कोई जैसे दिया है उसको तोड़ के जो यूज्ड दिया है, या पिगी बैंक, बहुत सारे चीज़ होते हैं। या कहीं पे आप गए हो तो आपको स्टोन्स थोड़ा मिल गया, वो आप उठा के ले आए, तो वो रख देने से बहुत इजीली, मतलब वो रखना चाहिए, रखना तो है ही, अदरवाइज़ वो ड्रेनेज होल बंद हो जाता है सॉइल से। तो ऐसी है, ये बहुत easytocare है, आप anybody can grow it very easily. और आ, मैं इसके जो जो इम्पोर्टेंस है वो मैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वो मैं स्क्रीन में लिख दूँगी एडिटिंग के टाइम। तो इतना ही आज के लिए। Okay, happy gardening and thanks for watching, and please subscribe, like my channel and share. Have a nice day. Bye.